तो इन तीन सवालों के मैं आज आपको जवाब देना चाहता हूँ पहला काम जैसे UPA सरकार ने किसानों का करजा माफ किया था वैसे ही Congress Party पंजाब के किसानों का बाकी देश के किसानों का करजा माफ करने जा रही है दूसरी बात दूसरी बात ये सिरफ एक बार नहीं होगा हम सरकार में एक ग्रूप बनाएंगे जो किसानों की financial situation को study करेगा और जब भी हिंदुस्तान के किसानों को करजा माफी की जरूरत होगी इंडिया गडबंदन की सरकार किसानों का करजा माफ करेगी एक बार नहीं अनेक बार हम ये काम करने के लिए त्यार है दूसरी बात नरेंद्र मोधी जी ने साफ कहा कि कानूनी MSP हम नहीं देंगे मैं यहां आपको साफ कह रहा हूँ इंडिया गडबंदन की सरकार पंजाब के किसानों को हिंदुस्तान के किसानों को गैरंटी करके कानूनी minimum support price देने जा रही है और तीसरा काम जो आपने भीमा की बार बोली नरेंद्र मोधी जी का जो भीमा का प्रोग्राम है वो 16 कंपनियों की मदद करता है इस प्रोग्राम को हम रिस्ट्रक्चर करेंगे किसान friendly भीमा योजना बनेगी और 30 दिन के अंदर हिंदुस्तान के सब किसानों का पैसा उनके खाते में चला जाएगा उससे ज़्यादा डिले नहीं होगा ये ये थी बात किसानों की अब भाई और बेनो नरेंद्र मोधी जी ने और अब पतियों का काम किया आपने देखा होगा पता नहीं देखा नहीं देखा उनके आज कल बड़े इंटर्व्यूस चल रहे हैं देखा आपने देखा उनके इंटर्व्यूस चल रहे हैं मीडिया के चार चम्चे बठा देते हैं कि उनसे सवाल पूछते हैं नरेंदर मोधी जवाब देते हैं सवाल कैसे हो और अम कैसे खाते हो काट के खाते हो यह चूज के खाते हो कि ऐसे सवाल चलरे कि तो उन इंटर्वीव में एक चंशे ने उनसे पूछा मोधीairy might हिंदुस्तान में अमीर लोग अमीर होते जा रहे हैं और गरीब लोग गरीब होते जा रहे हैं इसके बारे में आप क्या सोचते हो नरेंद्र मोदी जी का जवाब आता है सोचते हैं ऐसे सोचते हैं फिर कहते हैं, क्या चाहते हो, कि मैं सबको गरीब बना दूँ, नहीं मोधिजी, हम चाहते हैं, कि जो आप अमीरों के लिए करते हो, अरब पतियों के लिए करते हो, वो आप गरीबों के लिए करो, अच्छा एक नहीं बात चली है पता नहीं आपने सुना नहीं सुना उन्हीं चम्चों के साथ इंटर्व्यू में एक चम्ची पुछती है नरेंद्र मोधी जी आप में इतनी उर्जा कहां से आती है इतनी एनर्जी कहां से आती है नरेंद्र मोधी जी का जावा आता है मैं बायो लॉजिकल नहीं हूँ, बायो लॉजिकल नहीं हूँ, पतावी चीजे कैसे होती हैं, परमात्मा ने मुझे भेजा है, और मैं बायो लॉजिकल नहीं हूँ, मैं परमात्मा का काम करता हूँ, मुझे परमात्मा ने मिशिन पे भेजा है, मतलब हिंदुस्तान के बड़े से बड़े महापुर्शों ने ये बात नहीं बुली मगर नरेंद्र मोधी जी को लगता है कि परमात्मा ने उनको चुना है सिर्फ उनको हम सब बायलोजिकल है हिंदुस्तान के किसान, मजदूर, प्रेस रिपोर्टर सब बायलोजिकल मगर नरेंद्र मोधी बायलोजिकल नहीं एक व्यक्ति को बेजा है परमात्मा ने बेजा है मैं सोच रहा है नरेंद्र मोधी जी ये फीलिंग आपको कब आती है ये आपको 24 घंटे लगता है या सुबह ऐसा लगता है या शाम को लगता है और ये जो आपको फीलिंग आई ये नोट बंदी से पहले भी आई थी किया गलच ये स्टी लागू करने से पहले आई थी ये मैं सवाल पूच रहा हूँ क्योंकि नरेंद्र मोधी के हाथ में परमानू भम का स्विच है खेर बड़े इंटर्व्यू चल रहे है उसमें नरेंद्र मोधी जी टिपनी दे रहे है शायद परमात्मा ने कहा है कि हिंदुस्तान के सारे के सारे इंफ्रस्ट्रक्चर को एरपोर्ट को पॉट्स को अधानी को पक्रादो मगर पिछले दस साल उन्हें यही किया है तो अब हम उल्टा करने जा रहे हैं उन्होंने बाइस अरपती बनाए हम करोडों लागपती बनाएंगे कैसे बनाएंगे महलक्ष्मी योजना हिंदुस्तान के सब गरीब लोगों की लिस्ट बनेगी हर गरीब परिवार की लिस्ट बनेगी पंजाब में, हरियाना में, बाकी प्रदेशों में और हर परिवार में से हर गरीब परिवार में से एक महिला का नाम चुना जाएगी करोनों महिलाओं के नाम आएंगे 4 जून को इंडिया गडबंदन की सरकार चुनी जाएगी और हम काम शुरू कर देंगे हर गरीब हर गरीब महिला के बैंक अकाउंट में चार जुलाई को सुबह आप उठेंगी नौ बजे आप अपना बैंक अकाउंट खोल के देखेंगी और उसमें इंडिया गडबंदन की सरकार ने 8500 रुपए आपके लिए अंदर डाल दिये होंगे जुलाई, अगस, सप्कंबर, अक्टूबर, नौवेंबर, डिसेंबर चलता जाएगा हर महिने खटा-खट, खटा-खट, खटा-खट 8500 रुपए अंदर साल के एक लाख रुपए हिंदुस्तान के हर गरीब परिवार के बैंक अकाउंट में जाएगा ये करांतिकारी काम है ऐसा काम किसी भी सरकार ने आज तक नहीं किया है ये हम करने जा रहे हैं आप सोचिए सबसे गरीब परिवारों को साल का एक लाख रुपए महिने का 8500 रुपए इस से गरीबी पर बहुत जबरदस्ट चोट लगेगी लिस्ट में किसानों के परिवार होंगे मज़़ूरों के परिवार होंगे बेरोजगार युवा होंगे और सीधा हम उनके बैंक अकाउंट में पैसे का इंजेक्शन डाल रहे है इसके पीछे सोच है बाई और मैंनों इसके पीछे सोच है आइडिया क्या है मैं आपको बताता हूँ नरेंद्र मोदी जी ने 22 लोगों को लाखों करोड रुपए दिये अंबानी अधानी जैसे लोगों को उन्होंने उस पैसे को लंडन में खर्च किया दुबाई में खर्च किया, हिंदुस्तान के बाहर खर्च किया जमीन खरीदी, होटेल खरीदे जब आपके पास पैसा आएगा आप इसको लंडन में नहीं खर्च करोगे आप इसको पंजाब में खर्च करोगे गाउं में खर्च करोगे शेहनों में खर्च करोगे, शर्ट खरीदोगे तो पैंट खुरीद होगे, जूते खुरीद होगे, मोबाल फोन,UST यह चीज़े आप खुरीद होगे, और यापने इस पैसे से यह चीज़े खुरीदनी शुरू की, वैसे ही हिंदुस्तान की फैक्टरियां, अमरित सर की बंद फैक्ट्रिया एक बार फिर शुरू हो जाएंगी और हिंदुस्तान के बेरोजगार युवाओं को उन्हीं फैक्ट्री में पैसा मिलेगा तो एक प्रकार से हम हिंदुस्तान की एकॉनुमी को जंप स्टार्ट करने की कोशिश कर रहे हैं कैसे मोटरसाइकल में पैटोल डालते हो और फिर चाबी घ्याल रहे हो वैसे ही हम आपके जेब में पैशा डाल रहे हैं आपके वैंक अकब पैसा डाल रहSज की अरविवसता जंप स्टार्ट होगी पीसानों को हम तर्जा माफ कर रहे हैं गरीबों के bank account में एक लाक रुपया डाल रहे हैं आज मज़्दूरों को मनरेघा के लिए 250 रुपया मिल बिलता है इंडिया सरकार मज़्दूरों को मनरेघा के लिए 400 रुपया देने जा रही है आशा और अंगनवारी की जो महिलाएं है आपकी जो भी आज आमधनी है चार जून के बाद हम उसको दुगना कर देंगे डबल कर देंगे अब आई बात बेरोजगार युवाओं की नरेंद्र मोधी जी ने हिंदुस्तान के युवाओं से कहा था दो करोड युवाओं को मैं रोजगार दूँगा प्राइविटाइजेशन किया सरकारी वेकंसीज नहीं भरी अमरिट सर पंजाब और पूरे हिंदुस्तान के स्मॉल और मीडियम बिजनसेज को खतम कर दिया गलत जी एस्टी लागू की नोट बंदी कर दि और इसका नतीजा हिंदुस्तान देख रहा है आज हिंदुस्तान के युवाओं को रोजगार मिले नहीं सकता अमबानी और अधानी रोजगार नहीं दे पाते दे नहीं सकते रोजगार स्मॉल और मीडियम इंडिस्ट्री देती है छोटी छोटी फैक्ट्रियां देती है रोजगार agriculture में दिया जा सकता है तो अम पहला काम सरकारी नौकरियों को बरने का करने जा रहे हैं तीस लाग सरकारी नौकरियां आज हिंदुस्तान में खाली है हमारा पहला कदम उन नौकरियों को आपके हवाले करने का होगा दूसरा काम और करांतिकारी काम हिंदुस्तान के युवाओं को मैं कहना चाहता हूँ अर अब पतियों के बेटे जॉब मार्केट में जाने से पहले एक साल की टेंपररी नौकरी करते हैं उसमें उनको ट्रेनिंग मिलती है पैसा मिलता है और जॉब मार्केट में अंदर जाने का मौका मिलता है मगर ये फैसिलिटी गरीब युवाओं को नहीं मिलती युवाओं को नहीं मिलती हमने पहले मनरेगा में रोजज़ार का अधिकार दिया था उससे करोणों लोगों को फाइदा हुआ मगर जो हमारे graduates हैं under graduates, diploma holders इस योजना से उनको फाइदा नहीं हुआ इसलिए हम graduates को diploma holders को, university college graduates को एक नया अधिकार देने जा रहे हैं पहली नौकरी पक्ती का अधिकार private sector में public sector में PHEL, HAL सरकारी अस्पतालों में, सरकारी colleges, universities में सरकारी offices में आपको एक साल की नौकरी का अधिकार मिलेगा बहतरीन ट्रेनिंग मिलेगी हर महीने आपके bank account में 8500 रुपय जाएंगे साल के आपको एक लाग रुपय मिलेगी हिंदुस्तान के सारे के सारे बेरोजगार युवाओं को ये facility मिलेगी इससे हिंदुस्तान को एक प्रेंड वर्कपोर्स मिलेगी बेरोजगार युवाओं के जेव में पैसा जाएगा उनको experience मिलेगा और वही पैसा जो उनके जेव में जाएगा जैसे महिलाओं का पैसा अर्ध्रवस्ता को चालू करेगा वैसे ही ये पैसा भी अर्ध्रवस्ता को जंप स्टार्ट करेगा तो यह हमारी सोच है में चीज सम्विधान की रक्षा गुरु नानक जी की सोच की रक्षा भाई चारा और जैसे अपने जैसे मैंने बारद जोड़ो यात्रा में कहा था नफरत के बाजार में महबबत की दुकान खोलनी है सबको एक साथ लाना है और एक साथ मिलकर प्रगति करनी है ये आपके लिए मेरा मेसेज है आखरी बात कहना चाहता हूँ नहीं हाँ आया था अमरिट सर्क गुल्डन टेंपल में मैंने सेवा की उससे पहले भी किया था मत्था टेकता था मगर सेवा नहीं की थी जब मैंने सेवा की तो बिल्कुल दूसरे तरीके से मुझे बात समझाई इतनी शांती मिली और थोड़ा सा जो आपका ये धर्म है सुन्दर धर्म है इसके बारे में थोड़ा सा मुझे समझाया तो मैं आपसे कहना चाता हूँ कि अमरिट सर और गोल्डन टेंपल को हमें एक ग्लोबल सेंटर बनाना चाहिए धर्मिक सेंटर बिल्क्रमिक सेंटर और ये जो सोच है और जो शांती वहां मिलती है इसको पूरी दुन्या में हम सब को मिलकर फैलाना चाहिए और इस काम को मैं आपको कह रहा हूँ कि इस काम को करने में जो भी मैं कर सकूँगा जितने में मैं शक्ति डाल पाऊँगा मैं डालने जा रहा हूँ आप आप सब का दिल से बहुत बहुत धन्यवाद